यमुना नदी भारत की राजधानी के लोगों को पीने का पानी मुहैया कराने का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। शहर के उत्तरी इलाके में अब भी सब कुछ साफ साफ दिखता है, लेकिन जब नदी दक्षिणी हिस्से से निकलती है तो सब कुछ बदल जाता है। इसकी वजह है शहर से नदी में पहुंचने वाला गंदा पानी।
दिल्ली शहर की सबसे बड़ी जो समस्या है वो है रॉ वाटर की अवेलेबिलिटी, क्योंकि अभी तक जितना भी काम किया गया है वो क्लीनिंग को लेके भी है, लेकिन वाटर ऑगमेंटेशन को लेके काम करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके से डिमांड्स राइज कर रही हैं और क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, तो इसी हिसाब से दिल्ली की जो वाटर नीड्स हैं उसमें उसकी रिक्वायरमेंट्स भी बढ़ रही हैं।
ये कुलबुलाते कीड़े शहर में पानी की जटिल समस्या का समाधान खोजने में मदद कर सकते हैं। दिल्ली जल बोर्ड ने एक उन्नत प्लांट लगाया है, जहां सीवेज के विषैले पानी को साफ कर पेयजल में बदला जाता है, वो भी पूरी तरह एक प्राकृतिक प्रक्रिया से। बहुत से देशों में पानी को एक हद तक साफ कर नदियों में डाल दिया जाता है, यहाँ इसे बदलने की कोशिश है। इसके लिए सुनील सिंघल और उनकी बेटी स्मिता ने टॉयलेट टू tap Technology तैयार की है।
This whole idea came about also because I had seen personally in my own home that the sewage line and the drinking water supply line normally gets mixed up, especially in the rain.
ये आइडिया इसलिए आया क्योंकि मैंने अपने घर में देखा है कि सीवेज लाइन और पीने के पानी की सप्लाई लाइनें आपस में मिल जाती हैं, खासकर बारिश के मौसम में। बहुत ही ख़राब लगता है।
So at that point of time, it is, um, you know, it was, it was crazy.
नहाते वक्त आपको बदबू आती है। पेट की दिक्कतें, इन्फेक्शन और ऐसी समस्याएं शुरू हो जाती हैं।
I mean, they could smell it in your while you're bathing.
तो सवाल ये था कि हम कर क्या सकते हैं।
Um, you know, we were having, uh, pro- stomach issues, we were having infections and all that kind of stuff.
और मैंने बच्चों को सीवेज के पानी में खेलते देखा है, इससे बहुत दुख होता है।
So it was about what can one do about this. And I've seen kids playing in sewage water, you know, it's, it's quite disheartening to watch.
इसी सबसे ये कॉन्सेप्ट आया, सीवेज का पानी बहुत सारा है तो फिर हम इसे ट्रीट क्यों नहीं करते।
So that's where basically the whole concept came about.
दिल्ली जल बोर्ड ने पश्चिमी दिल्ली के केशवपुर में एक उन्नत प्लांट लगाया। सोलर बिजली से चलने वाला ये प्लांट हर दिन एक लाख लीटर पोर्टेबल पानी तैयार करता है और नदी को साफ करने में मदद करता है। आसपास के इलाकों से सीवेज के पानी को टैंकों में जमा किया जाता है और फिल्टर की मदद से उसमें से कचरे और प्लास्टिक के कणों को अलग किया जाता है। इसके बाद गंदे पानी को पत्थरों और बालू से बने बायोफिल्टर की पांच परतों पर डाला जाता है, जहां केंचुए अपना काम करते हैं। वो प्रदूषक तत्वों को सरल कणों में विघटित कर देते हैं। इस पूरी रिसाइकलिंग प्रक्रिया को कंपनी के संस्थापक सुनील सिंघल ने तैयार किया है।
कुछ चीज़ें पहले से थी, जैसे कुछ लोगों ने केंचुओं को लेकर इस तरह के प्रयोग किए थे, लेकिन ये काम इतने बड़े स्तर पर नहीं हुआ था।
Theoretically, the thing existed. Some people had done some experiments, for example, using the uh, vermiculture, but at this scale, it had not been done. And then the challenge was that it should operate right from 50 degrees, which India experiences, to minus couple of degrees that, for example, Leh can approach, and then to To keep those worms
फिर चुनौती ये थी कि ये काम 50 डिग्री तापमान से लेकर, जो भारत में देखने को मिलता है, लेह में पाए जाने वाले माइनस दो डिग्री तक पर काम करना चाहिए। कीड़ों को भी जीवित रखना है।
फिर ये देखना है कि सीवेज कितना विषैला है।
alive. So that requires some work we can do. And also the toxicity that is present in the sewage, because in India, a lot of sewage is also mixed with industrial sewage.
भारत में सिर्फ घर का सीवेज नहीं है, बल्कि उसमें औद्योगिक सीवेज भी मिला है।
So it's not just domestic sewage.
Nano membrane filtration technology का इस्तेमाल कर यहाँ पानी को उच्च गुणवत्ता वाले पानी में तब्दील किया जाता है, जो विश्व स्वास्थ्य संगठन के मानकों पर खरा उतरता है। ये हर घंटे 4000 लीटर पानी साफ कर सकता है। ये Technology काफ़ी महंगी है, लेकिन दीर्घकालिक रूप से देखें तो परंपरागत सीवेज प्लांट के मुकाबले लागत ज़्यादा नहीं है।
The most important thing is the operational cost, which currently in the market we are the cheapest.
सबसे ज़रूरी बात है इसे चलाने की लागत, जो बाजार में हमारे पास सबसे सस्ती है।
We are one-eighth of that of the conventional STPs. The other most important part is that, um, being green, we, we are not, uh, subject to, uh, very heavy equipment.
सीवेज साफ करने वाले पारंपरिक प्लांट की लागत से आठ गुना सस्ती। दूसरी बात, इको फ्रेंडली होने के नाते कोई भारी उपकरण नहीं चाहिए, इसलिए इसमें बिजली कम से कम लगती है।
So therefore, our electricity cost consumption is the lowest. So all in all, it's a full sustainable, uh, green system, and it is constantly cyclical, as I call it.
इस तरह से ये पूरी तरह टिकाऊ सिस्टम है।
Absolute Water के प्लांटों में हर दिन सीवेज का करीब 30 लाख लीटर पानी साफ किया जाता है। ये दिल्ली में निकलने वाले गंदे पानी का सिर्फ एक हिस्सा भर है, लेकिन कंपनी को उम्मीद है कि शहर की आबादी की 80 फीसदी मांग इस तरह पूरी हो सकेगी।